आज हम एक ऐसे सूपर फूड का रिव्यू करने जा रहे हैं जो की काफी पॉपुलर है हेल्थ कॉमिनिटी में इस सूपर फूड का नाम है चिया सीड्स इसका जो सबसे बड़ी वज़य है जिसकी वज़य से ये पॉपुलर है वो ये है कि इसमें एक तो बहुत ही ज़्यादा मात्रा में फाइबर होता है ओमेगा 3 फैटी एसिड्स होते हैं प्रोटीन होता है वाइटामिन्स होते हैं और इसमें बहुत सारे मिनरल्स होते हैं Chia seeds को harvest किया जाता है एक plant से जिसका नाम है Salvia hispanica जो की native है Mexico से जो इसका natural color होता है वो होता है black या फिर white इसका brown color अगर आपको Chia seeds का दिखता है तो ये बात जान ले कि वो natural नहीं है अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि एक चमच Chia seeds में कितने ज़्यादा proteins और minerals होते हैं सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा कि एक tablespoon Chia seeds के अंदर 68 calories होती है 6 gram carbohydrates होता है 2.2 gram protein होता है 4.3 gram fat होता है 5.3 gram fiber होता है उसके अलावा इसके अंदर phosphorus, calcium, zinc, copper, potassium, sulfur, iron, vitamin A, B, E, and D, omega 3 fatty acids और बहुत सारे antioxidants होते हैं तो जैसे कि आपने देखा कि सिर्फ एक चमच Chia seeds खाने से हमको कितने सारे vitamins, minerals, protein, fatty acids, fiber मिल जाता है तो आप सोच के देखिए कि हम इसको regular अपनी diet का हिस्सा बनाए तो हमें इससे कितना ज़्यादा फायदा होगा अब बात करते हैं कि Chia seeds को regular खाने के फायदे क्या-क्या होते हैं पहला फायदा वो है यह आपकी digestive health को improve करता है क्योंकि इसके अंदर जैसे कि मैंने आपको बताया fiber होता है वो आपकी bowel movement को regulate करता है और आपकी constipation जैसी problem को दूर कर देता है उसके अलावा यह आपकी heart की health के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फायदे मन्द है क्योंकि chia seed regular खाने से आपका cholesterol level कम होता है और आपका blood pressure है वो भी कम होता है क्योंकि इसके अंदर omega 3 fatty acids होते हैं उसके अलावा आपको यह skin के लिए भी बहुत ज़्यादा फायदे मन्द है और आपकी aging में भी help करता है जो इसका अगला फायदा है वो यह है कि आपकी diabetes में भी help करता है क्योंकि इसके अंदर fiber होता है यह आपके अंदर insulin resistant बढ़ाता है जिससे आपकी diabetes में आपको फायदा होता है और जो इसका अगला फायदा है वो यह है कि आपके weight loss में भी बहुत help करता है क्योंकि chia seeds काफी rich है in fiber and protein जो आपकी भूग को कम करता है और आपके food intake को भी control करता है साथ ही साथ यह आपकी energy को भी boost करता है और आपका जो metabolism rate है उसको भी increase कर देता है जो कि आपके weight loss में help करता है और जैसे कि मैंने आपको बताया कि chia seeds के अंदर vitamin A होता है, zinc होता है, calcium होता है, phosphorus होता है वो आपके दाटों के लिए आपकी जो dental health है उसके लिए भी बहुत ही ज़ादा फायदेबंद है उसके अलावा जैसे कि इसके अंदर calcium होता है तो आपकी bones को भी strong बनाता है और साथ ही साथ जो आपका belly fat है उसको भी कम करता है अब जो सबसे बड़ी बात कि हमको chia seeds को लेना कैसे है वैसे तो आप इसको raw form में भी ले सकते हैं लेकिन मैं आपको suggest नहीं करूंगा कि raw form में लेना इसको अच्छा नहीं रहता है जो इसको सबसे best तरीका है लेने का वो ये है कि सबसे पहले एक चमच या दो चमचिया seeds को पानी में भीगो ले अगर आपके पास समय कम है तो 15 मिनट तक भीगो ले और अगर आपके पास थोड़ा समय ज्यादा है तो आदा एक गंटा कम से कम इसको पानी में भीगो कर रख दे फिर उसके बाद एक ग्लास पानी लीजिए अगर आपके पास नॉर्मल वाटर है तो नॉर्मल वाटर ले लीजिए नहीं तो ल्यूक वाटर ले ठंडा पानी बिलकुल ना ले फिर उसके अंदर आप निम्बू डाल दीजिए शहद डाल दीजिए और साथ में जो हमने चिया सीट्स बिगो कर रखे थे उसके अंदर वो मिला दीजिए उसके बाद इस पानी को आप सुबह खाली पेट पीना शुरू कर दे रेगुलर्ली ऐसा शुरू कर दे इससे आपको वो सभी फायदे होंगे जो मैंने अभी आपको बताये थे कि चिया सीट्स खाने के क्या-क्या फायदे होते है और जो सबसे में फायदा है जो वेट लोस का अगर आप ऐसा करेंगे सुबह खाली पेट ये ड्रिंक पेंगे तो आपको बहुत ही ज़ादा फायदा होगा वेट लोस में इसके अलावा भी आप इसको अगर आप योगर्ट में दही में मिलाके भी चिया सीट्स को आप खा सकते हैं आप घर में स्मूदी बनाते हैं तो उसमें भी आप मिलाकर चिया सीट्स को खा सकते हैं बस एक बात का ध्यान रखें कि खाने से पहले इसको कुछ देर पानी में जरूर भिगो कर रखें तो दोस्तों ये तो बात थी कि चिया सीट्स को खाने के फायदे क्या क्या होते हैं और आपको चिया सीट्स को खाना कैसे हैं तो अब बात करते हैं कि चिया सीट्स को खाने के side effects क्या है वैसे तो इसको खाने के कोई side effect होते नहीं है क्योंकि एक natural food है लेकिन फिर भी अगर आप ज्यादा dosage ले लेते हैं तो आपको इसके कुछ side effects भी हो सकते हैं जैसे की मैंने आपको बताया कि chia seeds के अंदर high fiber content होता है तो अगर आप इसको ज्यादा ले लेते हैं तो आपको gas बन सकती है और आपके stomach discomfort feel कर सकते हैं इसलिए हमेशा chia seeds को moderation मेले और ज्यादा से ज्यादा पानी पीएं उसके अलावा जैसे की मैंने बताया इसके अंदर omega 3 fatty acids होते हैं तो अगर आप chia seeds ज्यादा मातरा में खा लेते हैं तो आपके अंदर शेरीर के अंदर ज्यादा omega 3 fatty acids चला जाता है जो आपके blood को thin कर सकता है और आपके low BP भी कर सकता है तो यही कुछ side effect है वो जब हो सकते हैं कि अगर आप chia seeds को ज्यादा खा लेते हैं तो हमेशा दिन में एक या दो चमच ही ले उससे ज्यादा ना ले और वो भी सुबह सबसे best time है अगर आप weight loss भी करना चाहते हैं तो तो दोस्तो यह थी आज की वीडियो जिसमें हमने आपको बताया chia seeds के बारे में और इसको खाने के क्या-क्या फायदे होते हैं क्या-क्या नुकसान होते हैं और इसको आपको कैसे खाना है अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजी नीचे comment कर दीजी अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को share कर दीजी और हमारे channel hello friend tv को subscribe कर दीजी थैंक यू